Hello friend, this is Alpana Singh. तो चलिए फ्रेंड, आज हम आप सभी लोगों के लिए CTET 2023 के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र यानी कि CDP के महत्वपूर्ण प्रश्नों के श्रृंखला के साथ आए हुए हैं, जो आप सभी लोगों के साथ मिलकर के फ्रेंड थर्टी क्वेश्चन हम अपने डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग कर दीजिए। हमारे चैनल है at the rate learn with Alpana. Okay friends, तो चलिए फटाफट से हम लोग अपने पहला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र बाल विकास का है। ठीक है, आपको बताना है फ्रेंड्स कि इस चारों में से इनमें से कौन सा क्षेत्र बाल विकास का है। ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका ऐकिक और अवैज्ञानिक, जो कि बिल्कुल नहीं होता है बाल विकास का क्षेत्र। तीसरा है निर्धारित और स्थिर, देखिए ये निर्धारित नहीं होता है, ठीक है, और ना ही स्थिर होता है बाल विकास का जो क्षेत्र है। ओके फ्रेंड्स, तीसरा है आपका अंतर्विषयात्मक और गतिशील। तो देखिए फ्रेंड, जो बाल विकास का क्षेत्र होता है वो आपका अंतर्विषयात्मक और गतिशील दोनों होता है, और स्पष्ट और प्राचीन जो कि बिल्कुल नहीं होता। यानी कि फ्रेंड्स आपका जो थर्ड ऑप्शन है वही बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो बाल विकास का क्षेत्र है वो आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बाल विकास की अवधि का सही क्रम कौन सा है। ठीक है, आपको बताना है कि बाल विकास की अवधि का जो सही क्रम है वो कौन सा है। तो पहला आपका ऑप्शन है फ्रेंड्स शिशु अवस्था, गर्भावस्था, ये तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर गर्भावस्था होगा। ठीक है, ये पहले ही कट गया आपका। दूसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स यहाँ पर कि गर्भावस्था, ये तो ठीक है, बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था बिल्कुल गलत फ्रेंड्स, यहाँ पर पहले शिशु अवस्था आएगा। ठीक है, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन है गर्भावस्था, बिल्कुल सही, शिशु अवस्था, पूर्व बाल्यावस्था, किशोरावस्था, मध्य बाल्यावस्था। देखिए फ्रेंड इसमें शिशु अवस्था तो ठीक है, ठीक है, और इसमें जो बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, फिर मध्य बाल्यावस्था आता है, उसके बाद ये जो है वो किशोरावस्था आता है। ठीक है, तो ये भी आपका ऑप्शन फ्रेंड देखिए निगेटिव हो गया। चौथा ऑप्शन है आपका कि गर्भावस्था बिल्कुल सही, शिशु अवस्था, इसके बाद आपका आता है पूर्व बाल्यावस्था, फिर मध्य बाल्यावस्था, उसके बाद किशोरावस्था। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए जो बाल विकास की अवधि का सही क्रम है ये आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा कि गर्भावस्था, शिशु अवस्था, पूर्व बाल्यावस्था, मध्यावस्था और किशोरावस्था। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका जो फोर्थ ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि विकास प्रकृति एवं पालन पोषण के खाली स्थान का परिणाम है। ठीक है, जो विकास है वो प्रकृति एवं पालन पोषण के किसका परिणाम है। पहला है विसंबंधन, दूसरा है वियोजन, तीसरा ऑप्शन है आपका अंतःक्रिया और चौथा है आपका स्वतंत्र कार्य। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो विकास, जो विकास प्रकृति एवं पालन पोषण होता है, ठीक है, वो आपके फ्रेंड्स अंतःक्रिया का परिणाम है। ठीक है, यानी कि फ्रेंड्स इसका जो थर्ड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, और देखिए हमारा अगला क्वेश्चन जीन पियाजे से संबंधित है। ठीक है, तो आपसे देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे संतुलन, क्रमबद्धकरण और वर्गीकरण किस चरण में समझ लेते हैं।
यानी कि फ्रेंड्स आपसे जो जीन पियाजे हैं, इनके संज्ञानात्मक विकास के जो सिद्धांत दिया गया है, उसके अनुसार पूछा गया है कि जो अधिकांशतः बच्चे होते हैं, जो कि संतुलन, क्रमबद्धकरण, वर्गीकरण और मतलब यानी कि जो वर्गीकरण होता है, ठीक है, इसको किस चरण में समझ लेते हैं? तो पहला ऑप्शन है संवेदीगामक, दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक, तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक और चौथा है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो देखिए फ्रेंड्स, जो संतुलन होता है, क्रमबद्धकरण और वर्गीकरण होता है, वो संज्ञानात्मक विकास के अनुसार, ठीक है, यानी कि जो जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार होता है, वो आपके मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता है, ठीक है। यानी कि फ्रेंड जब बच्चा सात से लेकर के ग्यारह वर्ष की अवस्था में होता है तब। ओके, चलिए यहाँ पर देखिए आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स की रीमा ने अभी हाल ही में तार्किक रूप से और बेहतर संयोजित रूप से अपनी प्रतिक्रिया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर तार्किक रूप से और बेहतर संयोजित रूप से अपनी प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया की तार्किकता को स्पष्ट करते हुए प्रश्नों के उत्तर देने आरंभ किए। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार उसने किस चरण में प्रवेश किया है? ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए तार्किकता, यानी कि जहाँ पर तर्क आ जाए, यानी कि मूर्त रूप से बच्चा जो बोल रहा है वो आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता है, वही सात से ग्यारह वाला जो पिछला ऑप्शन में सही था। ठीक है, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पर भी बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बच्चे अधिक समझ व ज्ञान रखने वालों के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं। अधिगम का यह सिद्धांत खाली स्थान द्वारा दिए गए खाली स्थान सिद्धांत के दृष्टिकोण से सही है, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स आपसे क्वेश्चन किया गया है कि जो बच्चे होते हैं अधिक समझ व ज्ञान रखने वालों के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं, ठीक है। तो ये जो अधिगम का सिद्धांत है, ठीक है, वह किसके द्वारा दिए गए खाली स्थान सिद्धांत के दृष्टिकोण से सही है। तो देखिए पहला ऑप्शन है आपका लेव वाइगोत्स्की सामाजिक सांस्कृतिक, और दूसरा ऑप्शन है जीन पियाजे सामाजिक सांस्कृतिक, जो कि बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। और आपका अगला जो ऑप्शन है सिगमंड फ्रायड मनोगतिशीलात्मक, ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा। बी एफ स्किनर व्यवहारवादी बिल्कुल नहीं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका लेव वाइगोत्स्की से होगा, सामाजिक सांस्कृतिक है, यानी कि जो बच्चे अधिक समझ व ज्ञान रखने वालों के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं। अधिगम का यह सिद्धांत लेव वाइगोत्स्की द्वारा दिए गए सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के दृष्टिकोण से सही है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि लेव वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक विकास के दृष्टिकोण के अनुसार एक अध्यापक को क्या करना चाहिए, ठीक है। यानी कि लेव वाइगोत्स्की के जो संज्ञानात्मक विकास के दृष्टिकोण है फ्रेंड्स, ठीक है, उसके अनुसार एक अध्यापक को क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों को अंतःक्रिया करने के कम से कम अवसर देना चाहिए, बिल्कुल गलत फ्रेंड्स, यहाँ पर अधिक से अधिक अवसर देना चाहिए विद्यार्थियों को क्रिया यानी कि जो अंतःक्रिया करने के लिए, ठीक है। दूसरा है ऑप्शन आपका कि सांस्कृतिक दृष्टांतों का उपयोग बाधित करना चाहिए, बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, उन्हें बाधित नहीं करना चाहिए। तीसरा है कि विद्यार्थी को उसके अभिष्टतम गुणों को प्राप्त करने में सहयोग देना चाहिए, बिल्कुल सही। और चौथा है आपका कि अधिगम को समुन्नत करने के लिए पुरस्कार और दंड, यहाँ पर पुरस्कार दंड का प्रावधान फ्रेंड जो होता है वो आपका निगेटिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका बचता है आंसर थर्ड, वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
कि विद्यार्थी के जो अभिष्टम गुण है उसको प्राप्त करने में सहयोग देना चाहिए लेव वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक विकास के दृष्टिकोण के अनुसार। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका जो थर्ड ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि जीन पियाजे और लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों के बारे में कौन सा कथन सही है? ठीक है, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है कि जो जीन पियाजे है और लॉरेंस कोहलबर्ग है, ठीक है, इनके प्रतिपा इनके द्वारा जो प्रतिपादित सिद्धांत दिए गए हैं उसके बारे में कौन सा कथन सही है? यानी कि पहला है, दोनों ने ही वयस्कों में संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया है। जी नहीं, दोनों नहीं, जो वयस्क में संज्ञानात्मक विकास है बिल्कुल नहीं। देखिए जो लॉरेंस कोहलबर्ग है उन्होंने नैतिक विकास के लिए बोला है और जो जीन पियाजे हैं उन्होंने आपके संज्ञानात्मक विकास के लिए, ठीक है। तो आपका पहला ऑप्शन तो बिल्कुल यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। चलिए दूसरा ऑप्शन देखते हैं। दूसरा ऑप्शन है दोनों के ही सिद्धांतों के में विकास के आठ प्रतिरूप है, बिल्कुल गलत फ्रेंड्स, आठ प्रतिरूप नहीं है दोनों के। और तीसरा ऑप्शन है दोनों के ही सिद्धांत विकास के मध्य बाल्यावस्था चरण तक सीमित है, बिल्कुल गलत। यहाँ पर देखिए जो आपके जीन पियाजे हैं इन्होंने संवेदी का नाम यानी कि जन्म से लेकर के जीरो से लेकर के पंद्रह वर्ष तक की अवस्था के बारे में चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है, ठीक है। और लॉरेंस कोहलबर्ग के ही जो आपके स्टेज है वो सिक्स स्तर है, ठीक है। तो ये दोनों ही आपका, तीनों ऑप्शन आपका गलत होगा। चौथा क्या है कि दोनों सिद्धांत अवस्थाओं को प्रतिपादित करते हैं जो कि बिल्कुल गलत सही है, ठीक है। यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स कि जो जीन पियाजे और संज्ञानात्मक विकास और जो उनका लॉरेंस कोहलबर्ग का है नैतिक विकास, ये दोनों ही सिद्धांत जो है वो अवस्थाओं को प्रतिपादित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स आपका फोर्थ हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि एक ऐसी कक्षा जहाँ विद्यार्थियों को जोड़ीदार प्रदत्त कार्य, ठीक है, जोड़ीदार प्रदत्त कार्य, समूह कार्य और चर्चाओं में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, उन कक्षाओं की क्या विशिष्टता है? यानी कि एक ऐसी कक्षा है जहाँ पर विद्यार्थियों को जोड़ीदार प्रदत्त कार्य, समूह कार्य और चर्चाओं में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, उन कक्षाओं की क्या विशेषता है? पहला है निष्क्रिय अधिगम, जो कि बिल्कुल नहीं, यहाँ पर जब प्रदत्त कार्य, जोड़ीदार कार्य समूह में किया जा रहा है तो फ्रेंड्स वहाँ पर निष्क्रिय बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा आपका सहयोगात्मक अधिगम, ये हो सकता है क्योंकि यहाँ पर समूह में कार्य किया जाता है। कंठस्थीकरण तो बिल्कुल गलत, निर्देश आधारित बिल्कुल गलत क्योंकि यहाँ पर सामूहिकता में काम किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका जो सेकेंड ऑप्शन है वही बिल्कुल सही होगा, सहयोगात्मक अधिगम, ठीक है, यानी कि जो सेकेंड ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि दूसरों की मनोदशा, प्रेरणा और इच्छाओं की पहचान करना और समुचित रूप से उनके प्रति प्रतिक्रिया करना किस बुद्धिमत्ता की विशेषता है, ठीक है। यानी कि जो दूसरों की मनादोशा, मनोदशा होती है, प्रेरणा होती है और इच्छाओं की पहचान करना होता है, ठीक है, और समुचित रूप से उनके प्रति प्रतिक्रिया करना किस बुद्धिमत्ता की विशेषता है। पहला ऑप्शन है अंतःवैयक्तिक, दूसरा है गतिशीलात्मक, तीसरा है अंतर्वैयक्तिक और चौथा है फ्रेंड्स आपका प्रकृतिवादी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अगर आप दूसरों को समझ रहे हैं, ठीक है, प्रेरणा, इच्छाओं, दूसरों की पहचान कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाता है, अंतर्वैयक्तिक, ठीक है, इंटर इंटेलिजेंस, ठीक है, यहाँ पर इंटर हो जाएगा, यानी कि दूसरों में अगर आपका जो अंतः खुद में आपको करने के लिए देता तो यहाँ पर आपका इंट्रा हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका अंतर्वैयक्तिक बुद्धिमत्ता का ये विशेषता है, ठीक है, अंतर्वैयक्तिक बुद्धिमत्ता की विशेषता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर थर्ड ऑप्शन फ्रेंड्स आपका देखिए बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भाषा और विचार के बारे में क्या सही है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आपसे सही वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला है कि जो भाषा और विचार है वो एक दूसरे से स्वतंत्र रहकर विकसित होते हैं, ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। दूसरा है यह एक दूसरे को प्रभावित करने के लिए असंख्य तरीकों से अंतःक्रिया करते हैं। जहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अंतःक्रिया आता है, ये भी आपका ऑप्शन पॉजिटिव होता है, ठीक है। और तीसरा है कि शिक्षार्थी के सामाजिक संदर्भों द्वारा प्रभावित नहीं होते हैं, जी गलत, यहाँ पर प्रभावित होते हैं जो शिक्षार्थी के सामाजिक संदर्भ होते हैं, ठीक है, तो ये आपका, आपका गलत हो जाएगा ये ऑप्शन। और चौथा ऑप्शन है कि दोनों की वंशानुक्रम से ही सॉरी दोनों की वंशानुक्रम से नहीं परंतु परिवेशीय कारकों द्वारा प्रभावित होते हैं, तो गलत, यहाँ पर आपका वंशानुक्रम और जो वातावरण कारक होते हैं ये दोनों से ही प्रभावित होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे पॉजिटिव आपका आंसर बनता है वो आपका सेकेंड ऑप्शन बन जाएगा कि जो भाषा और विचार होते हैं वो एक दूसरे को प्रभावित करने के लिए असंख्य तरीकों से अंतःक्रिया करते हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि प्रवीण के माता पिता जानबूझकर घरेलू कार्यों के अप्रतिनिधिक स्वरूपों में संलग्न रहते हैं, जैसे कि पिता भोजन पकाने का कार्य करते हैं और जो माता है वो घर की खराब हो गए इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की मरम्मत करती है। इस प्रकार के परिवेश में प्रवीण की क्या प्रवृत्ति होगी? पहला है जेंडर रूढ़िबद्ध विभेदीकरण का समर्थन करेगा, दूसरा है जेंडर रूढ़िबद्ध धारणाओं पर प्रश्न करेगा, तीसरा है कि जेंडर स्कीमा को सुदृढ़ करेगा और चौथा है कि जेंडर नामीकरण के अनुकूल व्यवहार करेगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चन किया गया है कि जो पिता हैं इनके प्रवीण के वो घर के खाना बनाते हैं और जो माता है इनकी वो क्या करती हैं, घर में जो खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान है उसको ठीक करते हैं, ठीक है, यानी कि वो लोग जानबूझकर घरेलू कार्यों के अप्रतिनिधिक स्वरूपों में संलग्न रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है कि जो इस प्रकार के परिवेश में प्रवीण की क्या भूमिका होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स पहला तो क्या दिया है कि जेंडर रूढ़िबद्ध विभेदीकरण का समर्थन करेगा, जी बिल्कुल नहीं यहाँ पर, ठीक है। और दूसरा आपका ऑप्शन हो जाता है फ्रेंड्स कि जो जेंडर रूढ़िबद्ध धारणाओं पर प्रश्न करेगा, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स यहाँ पर कि यहाँ पर वो प्रश्न कर सकता है कि पिताजी जो उसके फादर हैं वो खाना क्यों बना रहे हैं, ठीक है, जबकि ये तो माँ का काम होता है। खराब जो इलेक्ट्रॉनिक के सामान है वो माता क्यों बना रही है उनकी, उनको पिता को बनाना चाहिए, ठीक है, तो वो प्रश्न कर सकता है। और यहाँ पर स्कीमा को सुदृढ़ करना बिल्कुल नहीं होगा, नामीकरण यहाँ पर जहाँ पर आ जाता है फ्रेंड्स वो आपका निगेटिव ऑप्शन होता है, ठीक है, यानी कि फ्रेंड्स आपका बचता है जो वो सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि सेकेंड ऑप्शन जो है फ्रेंड्स वो आपका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि कक्षा में विद्यार्थियों की विविधता को किस रूप में लेना चाहिए, ठीक है? जो कक्षा में विद्यार्थियों की विविधता है उसको किस रूप में लेना चाहिए? पहला ऑप्शन है अधिगम के लिए एक सकारात्मक गुण के रूप में लेना चाहिए। दूसरा ऑप्शन है अधिगम के लिए एक बाधा के रूप में देखना चाहिए, बिल्कुल नहीं, ये तो बिल्कुल ही गलत है, ठीक है? और तीसरा है कि अध्यापक द्वारा इसको अनदेखी करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स ये तो देखिए बिल्कुल ही नहीं होगा कि अनदेखा नहीं करना चाहिए यहाँ पर जो विद्यार्थियों की विविधता है, ठीक है? और तीसरा है कि सभी के लिए क्षमता सृजित करने हेतु इसे सीमित करना चाहिए, ऐसा भी बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे आपका पॉजिटिव आंसर है वो आपका यही है फर्स्ट के अधिगम के लिए एक सकारात्मक गुण के रूप में लेना चाहिए, ठीक है? यानी कि फर्स्ट ऑप्शन फ्रेंड्स यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्रारंभिक स्तर पर आकलन का क्या स्वरूप होना चाहिए, ठीक है? यानी कि फ्रेंड्स आपकी जो एनईपी 2020 है उसके अनुसार जो प्रारंभिक स्तर पर आकलन है, ठीक है, उसका क्या स्वरूप होना चाहिए? रचनात्मक, नियमित सूचनाओं के मात्र ग्रहणशीलता पर केंद्रित। चौथा ऑप्शन है शिक्षण अधिगम की उपयुक्तता के अनुरूप। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आकलन का क्या स्वरूप होना चाहिए हमारे एनईपी 2020 के अनुसार, तो आपका देखिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए तो बिल्कुल सही है रचनात्मक, ठीक है, और नियमित बिल्कुल सही है, लेकिन जो सूचनाओं के मात्र ग्रहणशीलता पर, यहाँ पर मात्र जो है फ्रेंड्स यही आपका निगेटिव बना रहा है, ठीक है, कि मात्र ग्रहणशीलता पर केंद्रित, तो ये आपका निगेटिव हो जाता है फ्रेंड्स। और चौथा ऑप्शन है आपका कि शिक्षण अधिगम की उपयुक्तता के अनुरूप, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि फ्रेंड्स ए बी और डी बिल्कुल सही है। तो देखिए यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन में दिया है कि केवल ए बी और डी, ठीक है, यानी कि आपका फोर्थ ऑप्शन जो है बिल्कुल वो करेक्ट है। ओके फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि शिक्षार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को समुन्नत करने के लिए क्या महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है कि जो शिक्षार्थी होते हैं उनमें समालोचनात्मक चिंतन को समुन्नत करने के लिए क्या महत्वपूर्ण होता है। पहला ऑप्शन है अध्यापक को विद्यार्थियों से बहुत ही आसान प्रश्न पूछने चाहिए। दूसरा, ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए कि फ्रेंड्स के जो अध्यापक है विद्यार्थियों से बहुत ही आसान जो आपके प्रश्न है पूछने चाहिए, ठीक है, इससे आपके समालोचनात्मक चिंतन में विकास बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है कि अध्यापक को पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए गैर लचीली समय रेखा का पालन करना चाहिए, जी नहीं, ठीक है। और चलिए अगला ऑप्शन देख लेते हैं। अगला ऑप्शन है कि विद्यार्थियों का ज्ञान सृजन के प्रचुर अवसर। देखिए यहाँ पर अवसर मिल रहा है, ठीक है, तो ये आपका पॉजिटिव हो सकता है, बट हम लोग चौथा ऑप्शन देखेंगे। चौथा है कि विद्यार्थियों को एक समान योग्यता वाले समूहों में वर्गीकृत करना चाहिए, तो बिल्कुल गलत। यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे आपका पॉजिटिव आंसर आ रहा है ये आपका यही है कि विद्यार्थियों को ज्ञान सृजन के प्रचुर अवसर मिलने चाहिए। जहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके अवसर आते हैं, अन्वेषण आते हैं, अंतःक्रिया आते हैं, ये सब जो भी आपके ऑप्शन है ये सारे के सारे आपके पॉजिटिव आंसर माने जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स।
देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि समावेशन को समुन्नत करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन किया गया है कि समावेशन को समुन्नत करने के लिए जो अध्यापक है उसे क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन है आपका प्रतियोगिताओं को प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल गलत फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए जो प्रतियोगिता होती है, प्रतिस्पर्धा होती है, यानी कि कॉम्पिटिशन जो होता है, ये देखिए आपके निगेटिव ऑप्शन माने जाते हैं, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है कि अध्यापक केंद्रित शिक्षण शिक्षण शास्त्र विधियों को क्रियान्वित करना चाहिए, बिल्कुल गलत। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके बाल केंद्रित शिक्षण शास्त्र विधियों को अपनाना चाहिए, ठीक है, न कि अध्यापक केंद्रित। अगला आपका ऑप्शन है कि व्यक्तिगत भिन्नताओं को अनदेखी करना चाहिए, बिल्कुल नहीं फ्रेंड, जो भी आपकी व्यक्तिगत विभिन्नता है उसको अनदेखी नहीं करना चाहिए। और चौथा ऑप्शन है कि अधिगम के सार्वभौमिक अभिकल्प यानी कि डिजाइन को क्रियान्वित करना चाहिए, जो कि आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तो देखिए फ्रेंड्स पहला दूसरा तीसरा गलत हो गए, तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन बचता है जो कि बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। समावेशन के समुन्नत, समावेशन को समुन्नत करने के लिए जो अधिगम के सार्वभौमिक अभिकल्प यानी कि डिजाइन है उसको क्रियान्वित करना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन होता है वो आपका क्या हो जाता है, फोर्थ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है अभिकल्प सॉरी अभिकथन और तर्क वाले, ठीक है। तो यानी कि हम लोगों का अभिकथन क्या है देखते हैं कि वंचित समूहों के विद्यार्थियों के समावेशन को सफल बनाने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि उनकी संस्कृति के पहलुओं को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से शामिल किया जाए, जो कि बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड। देखिए जो वंचित समुदायों सॉरी जो वंचित समूहों से विद्यार्थी आ रहे हैं, ठीक है, उनके समावेशन को सफल बनाने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि जो उनकी संस्कृति के पहलुओं को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से शामिल किया जाए, जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है। और आपका तर्क है फ्रेंड्स कि अपनेपन का बोध सीखने के लिए अभिप्रेरित करता है, ठीक है, जो कि ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपसे दिया गया है कि सही विकल्प चुनिए, तो देखिए आपका ए और आर दोनों ही सही है फ्रेंड्स, और जो आपका आर है वो सही व्याख्या भी कर रहा है, यानी कि यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये तीनों की पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्रकाशित सहायक सामग्री और अनुकूलन जैसे कि फोंट का बड़ा आकार यानी कि शब्दों का बड़ा आकार, ठीक है, आवर्धक सामग्री आदि कौन से विद्यार्थियों के समावेशन के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। यानी कि फ्रेंड जो प्रकाशित सहायक सामग्री होती है, ठीक है, और अनुकूलन जैसे कि फोंट का बड़ा आकार, जैसे कि आपका यानी कि जो शब्दों का बड़ा आकार होता है, आवर्धक सामग्री, ठीक है, आदि कौन से विद्यार्थियों के समावेशन के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। पहला है आपका दृष्टि की आंशिक क्षति, और दूसरा है श्रवण बाधित, तीसरा आपका है संवेदी बाधित, और चौथा है आपका दृष्टि की सामग्री यानी कि कुल क्षति। तो देखिए फ्रेंड्स जो शब्दों का बड़ा आकार होता है, आवर्धक सामग्री होता है, वो आपके यानी कि किसके समावेशन के लिए महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। तो ये आपके दृष्टि की आंशिक क्षति वाले विद्यार्थियों के लिए समावेश यानी कि जो दृष्टि की आंशिक क्षति होती है जिन्हें दृष्टि की, उन्हीं के समावेशन के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण होता है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका पहला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि स्वलीनता विकार से जूझ रहे, यानी कि ऑटिज्म विद्यार्थियों, ठीक है? ऑटिज्म विद्यार्थियों की प्रायः कौन सी दृढ़ सामर्थ्यता है? पहला आपका ऑप्शन है विवरणों के प्रति सजगता, यानी कि ध्यान देना, और दूसरा है कि अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति, और तीसरा ऑप्शन, सॉरी फ्रेंड्स इसमें दो ही ऑप्शन है, चलिए हम लोग देखते हैं कौन सा सही होगा। तो देखिए फ्रेंड, जो स्वलीनता विकार से जूझ रहे हैं विद्यार्थी, यानी कि जो ऑटिज्म से जूझ रहे हैं, ठीक है, उनको प्रायः कौन सी दृढ़ सामर्थ्यता है? तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला ही ऑप्शन सही है कि विवरणों के प्रति सजगता, यानी कि ध्यान देना, ठीक है, यही उनकी जो होती है दृढ़ सामर्थ्यता होती है। कौन से बच्चों की? जो स्वलीनता विकार से जूझ रहे हैं, ठीक है, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि कक्षा में जब भी सवाल प्रस्तुत किया जाता है, राखी उस सवाल के लिए अनेक नवाचारी समाधान प्रस्तुत करती है, यह राखी के किस पक्ष की ओर संकेत करता है, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कक्षा में जब भी सवाल प्रस्तुत किया जाता है तो राखी उस सवाल के लिए अनेक नवाचारी समाधान प्रस्तुत करती है, यह राखी के किस पक्ष की ओर संकेत करता है। पहला है विशेष प्रतिभा वाले विद्यार्थी, औसत समझ वाले विद्यार्थी, अवधारणात्मक स्पष्टता की कमी, तीसरा और चौथा है आपका अतिशय रूप से विश्वस्त। तो देखिए फ्रेंड्स वो, वो क्या दिया गया है कि जो राखी है सवाल के लिए अनेक नवाचारी समाधान देती है, ठीक है, यानी कि कोई भी क्वेश्चन है उसके ओपन एंडेड क्वेश्चन है, यानी कि एक ही क्वेश्चन के कई आंसर होते हैं, तो वहाँ पर वो जो बच्चे होते हैं वो प्रतिभा वाले विद्यार्थी होते हैं, ठीक है, यानी कि प्रतिभाशील विद्यार्थी होते हैं। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, कि विशेष प्रतिभा वाले विद्यार्थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हमारा जो अगला क्वेश्चन है ये आपके अभिकथन और तर्क वाले हैं फिर से, ठीक है। तो चलिए हम लोग अभिकथन पढ़ते हैं क्या है कि अध्यापक को ऐसे शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों और विषय वस्तु का चयन करना चाहिए जो विद्यार्थियों में नवीन ज्ञान के सृजन और उच्च क्रमीय कौशलों को समुन्नत करने का कार्य करती है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जो अध्यापक होते हैं, ठीक है, उनको ऐसे शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों और विषय वस्तु का चयन करना चाहिए जो विद्यार्थियों में नवीन ज्ञान के सृजन, ठीक है, जो नए ज्ञान के निर्माण के लिए और उच्च क्रमीय कौशलों को समुन्नत करने का कार्य करती है, जो कि यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए तर्क देख लेते हैं फ्रेंड्स क्या है। तर्क है कि बच्चों में नवीन ज्ञान के सृजन और उसकी व्याख्या करने की योग्यता होती है। बिल्कुल सही, बच्चे देखिए फ्रेंड जो होते हैं उनमें न, जो नवीन ज्ञान यानी कि जो नए ज्ञान उनमें होते हैं, ठीक है, उसका निर्माण करने और उसकी व्याख्या करने की उनमें योग्यता होती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो आपके अभिकथन है और तर्क है दोनों ही बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि आपका पहला ही ऑप्शन सही होगा कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, ठीक है। ये तीनों आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन ही आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि चौदह वर्षीय वर्षीय लिखा है यहाँ पर वर्षीय होगा, ठीक है। चौदह वर्षीय माया और एक युवा चित्रकार के वीडियो यूट्यूब पर देखकर पेंटिंग करना सीखती है, ठीक है। यानी कि जो चौदह वर्षीय माया है, ठीक है, वो एक युवा चित्रकार के वीडियो यूट्यूब पर देखकर पेंटिंग करना सीखती है, ठीक है। वह इस बात में विश्वास करती है कि वह पेंटिंग करने की क्षमता रखती है और सचेतना के साथ प्रक्रियाओं का अनुसरण करती है। माया के अधिगम को क्या संज्ञा दी जा सकती है? पहला ऑप्शन है सहयोगात्मक अधिगम, निष्क्रिय अनुकरण तो बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा, तीसरा ऑप्शन है अवलोकनात्मक अधिगम और चौथा है आपका परासंज्ञान, ठीक है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सॉरी यहाँ पर यस यस यस, चलिए सही है। देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स अगर वो यूट्यूब से देख करके बना रही है, पेंटिंग सीख रही है, ठीक है, और वो मतलब यानी कि जो सचेत के साथ प्रक्रियाओं का अनुसरण कर रही है, अनुसरण करने का मतलब होता है फ्रेंड्स वो अवलोकन कर रही है, ठीक है। तो अवलोकन करती है तो माया के जो अधिगम है वो क्या संज्ञा दे रही है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर वो हो जाएगा अवलोकनात्मक अधिगम, ठीक है। यानी कि थर्ड ऑप्शन जो है फ्रेंड्स वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला आपका क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि अधिगम अधिक प्रभावशाली रूप से होता है अगर, आपको बताना है कि अधिगम कब अधिकशाली सॉरी प्रभावशाली रूप से होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा अधिक प्रभावशाली रूप से कब होता है। पहला ऑप्शन है कक्षा कक्ष वातावरण भय मुक्त हो, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है। और दूसरा ऑप्शन है कि अध्यापक विद्यार्थियों के अधिगम संबंधित व्यक्ति व्यक्तिगत अंतरों को अनदेखा करे, बिल्कुल गलत फ्रेंड्स यहाँ पर। और तीसरा ऑप्शन है आपका कि पढ़ाई गई विषय वस्तु बहुत जटिल और अमूर्त हो, बिल्कुल गलत। चौथा आपका ऑप्शन है कि विद्यार्थियों के मतों को संप्रत्यय की व्याख्या करने के दौरान ना अपनाया जाए, ऐसा बिल्कुल गलत है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए जो आपसे क्वेश्चन किया गया था कि अधिगम अधिक प्रभावशाली रूप से हो अगर कक्षा कक्ष वातावरण भय मुक्त हो, ठीक है, अधिगम अधिक प्रभावशाली होगा अगर यदि आपके क्लास में कोई भी किसी भी प्रकार का भय बच्चों को नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो बच्चे हैं, ठीक है, वो अधिक प्रभावशाली रूप से सीखेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो पहला ऑप्शन है आपका वही बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किसे विद्यार्थियों में समुन्नत करना चाहिए, ठीक है, विद्यार्थियों में किसे समुन्नत करना चाहिए। कंठस्थीकरण बिल्कुल ही आपका गलत होता है, ठीक है। और दूसरा आपका ऑप्शन है समालोचनात्मक चिंतन जो कि बिल्कुल सही होता है। और तीसरा है कार्यात्मक जड़ता, ये भी गलत। अभिसारी चिंतन गलत, यहाँ पर अपसारी चिंतन होता होना चाहिए, ठीक है, विद्यार्थियों में समुन्नत करना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन है वो आपका क्या है, समालोचनात्मक चिंतन, ठीक है। चलिए सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि वह कौन सी समस्या समाधान प्रक्रिया है जिसमें निर्धारित चरण ठीक है, फिर से एक बार क्वेश्चन को देख लेते हैं कि वह कौन सी समस्या समाधान प्रक्रिया है जिसमें निर्धारित चरण दर चरण विधि का अनुसरण किया जाता है, ठीक है, समस्या समाधान विधि का चरण दर चरण अनुसरण किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका अनुरूपी सोच और दूसरा ऑप्शन है आपका अनुगामी अनुमानी, ठीक है, और तीसरा है प्रयत्न एवं त्रुटि और चौथा आपका है एल्गोरिथम विधि। तो देखिए फ्रेंड, जिसमें चरण दर चरण विधि का अनुसरण किया जाता है वो आपका एल्गोरिथम विधि होती है, ठीक है, समस्या समाधान प्रक्रिया में। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अधिगम के लिए आकलन के संबंध में सही है, ठीक है, आपको बताना है फ्रेंड्स कि कौन सा कथन है जो अधिगम के आकलन के संबंध में सही है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। तो देखिए हमारा पहला ऑप्शन है यहाँ पर कि भय करदा सॉरी भय पैदा करने के लिए कॉपी में सभी त्रुटियों पर लाल स्याही से घेरा बना देना चाहिए, जो कि यह पर बिल्कुल गलत होता है फ्रेंड्स, ठीक है। और अगला ऑप्शन है आपका कि विद्यार्थी के अधिगम के बारे में जानने के लिए त्रुटियों के सॉरी त्रुटियों को एक अवसर के रूप में लेना चाहिए, बिल्कुल सही है। और तीसरा ऑप्शन है कि सहपाठी आकलन का प्रयोग एक दूसरे को प्रतिपुष्टि देने के लिए किया जाना चाहिए, बिल्कुल सही। और चौथा ऑप्शन है कि विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के प्रतिरूपों के प्रति अध्यापक को सजग होना चाहिए, जो कि बिल्कुल करेक्ट होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो पहला देखिए भय पैदा करने के लिए जो आपका है ये तो आपका निगेटिव ऑप्शन होता है भय पैदा करना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड दूसरा, तीसरा और चौथा ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए कौन से ऑप्शन है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए फोर्थ ऑप्शन में है केवल दो, तीन और चार, ठीक है, यही आपका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि आपका अभिकथन और तर्क वाले हैं, ठीक है, हम लोग देखेंगे क्या है। देखिए अभिकथन हमारा क्या है कि सीखने की प्रक्रिया में विद्यालयों को भावनात्मक पहलू को ध्यान में रखना और पोषित करना चाहिए, जो कि बिल्कुल सही है। देखिए जो अधिगम करने की प्रक्रिया होती है या फिर सीखने की प्रक्रिया होती है, ठीक है, उसमें विद्यालयों को भावनात्मक पहलू को ध्यान में रखना और पोषित करना चाहिए, बिल्कुल सही। और तर्क है आपका कि भावनाएं संज्ञान से पृथक नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सही। देखिए फ्रेंड जो आपकी भावनाएं होती हैं वो संज्ञान से जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है, पृथक यानी कि अलग नहीं होती हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके जो अभिकथन है और जो आपके तर्क हैं दोनों ही बिल्कुल सही है, यानी कि आपका पहला ही ऑप्शन सही होगा कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, ठीक है, पहला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ये तो इन तीनों को आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम हेतु आंतरिक अभिप्रेरणा को संचालित करता है, यानी कि अग्रता प्रदान करता है, ठीक है। आपको बताना है कि ऐसा कौन सा कारक है जो अधिगम हेतु आंतरिक अभिप्रेरणा को संचालित करता है, ठीक है। पहला है पुरस्कार, ठीक है, और दूसरा ऑप्शन है आपका फ्रेंड्स दंड और रुचि और प्रशंसा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको बताना है जो आंतरिक अभिप्रेरणा होती है, ठीक है, उसको संचालित करता है। तो आंतरिक अभिप्रेरणा को केवल फ्रेंड्स आपकी रुचि ही संचालित करती है इन तीनों में से, ठीक है। पुरस्कार, दंड, प्रशंसा नहीं करता है आंतरिक अभिप्रेरणा को। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है।
देखिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से अधिगम को प्रभावित करने वाले परिवेशीय कारक और व्यक्तिगत कारक नहीं है, ठीक है। इसमें सबको बताना है कि कौन से अधिगम को प्रभावित करने वाले परिवेशी यानी कि वातावरणीय कारक है और व्यक्तिगत कारक नहीं है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आपका समझ का स्तर, ठीक है, जो समझ होता है वो वातावरणीय और व्यक्तिगत कारक दोनों ही होते हैं, ठीक है, और भावात्मक और लब्धि भी आपके दोनों होती है। तीसरा है शिक्षण अधिगम सामग्री और चौथा है आपका सीखने के लिए आंतरिक अभिप्रेरणा। तो देखिए फ्रेंड्स ये तीनों ही आपका नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, शिक्षण अधिगम सामग्री, ठीक है, क्योंकि देखिए जो शिक्षण अधिगम आपकी सामग्री होती है फ्रेंड्स वो आपकी परिवेशीय कारक तो होती है लेकिन वो आपकी व्यक्तिगत कारक नहीं होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। आज के हम लोग अपने CDP के लास्ट को क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। हमारा और लास्ट का आपका ये क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के लिए बाधक बन सकता है, ठीक है। कौन सा अधिगम के लिए बाधक बन सकता है? लचीली पाठ्यचर्या, ये तो बिल्कुल सही होती है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बाधक नहीं बन सकती है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है आपका कि अधिगम के लिए बहुसंवेदी उपागम, जो कि बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन है कि विद्यार्थियों का एक समान योग्यता के आधार पर समूहीकरण। देखिए फ्रेंड्स जहाँ पर एक समान योग्यता वाले आधार पर जो बच्चों के समूहीकरण होते हैं ये आपके निगेटिव माने जाते हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए अगर कोई बच्चा एक समान है दूसरा बच्चा अलग है, ठीक है, जैसे आप दृष्टिबाधितों को अलग कर दीजिए, ठीक है, और जो आपके पठन वैकल्य वाले हैं उनको अलग कर दीजिए, प्रतिभाशाली बच्चों को अलग कर दीजिए, ठीक है, वंचित समूह से आए हुए जो बच्चे हैं उन्हें अलग कर दीजिए, तो उनमें क्या है फ्रेंड्स कि उसमें हीन भावना आने लगती है, ठीक है, तो ये आपका निगेटिव, निगेटिविटी आपकी पनप जाती है, इसमें पॉजिटिविटी नहीं आती है, ठीक है। और चौथा ऑप्शन है आपका कि अध्यापक द्वारा रचनावादी शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों का प्रयोग। देखिए ये तो सब सही है, लेकिन जो आपका थर्ड ऑप्शन है कि जो विद्यार्थियों का एक समान योग्यता होती है उसके आधार पर समूहीकरण करण करना, ठीक है, तो यही फ्रेंड्स देखिए जो आपके अधिगम अधिगम है उसके लिए ये बाधक बनता है, ठीक है। तो जो बाधक बन रहा है उसी को हमें टिक करना है क्योंकि पूछा हमसे बाधक है, तो यहाँ पर देखिए आपका जो थर्ड ऑप्शन है फ्रेंड्स बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए आज तक हमने आपके CDP के लास्ट थर्टी क्वेश्चन अपने कंप्लीट किए हैं, ठीक है। और आज देखिए फ्रेंड्स आज आपका लास्ट डे है, आज के लिए आप लोग तैयारी बहुत ही अच्छे से करिएगा और आराम से करिएगा, ठीक है, क्योंकि आपका कल एग्जाम है। तो देखिए फ्रेंड्स जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग कर दीजिए। कल का पेपर का जो भी आपका एनालिसिस हल होगा हम अपने चैनल पे, अपने यूट्यूब चैनल पे आपको सभी लोगों को करके बताएंगे, ठीक है, कि किस कौन से ऑप्शन के कितने सही है आंसर, कौन से नहीं सही है, ठीक है, ये सब हम सारे के सारे एनालिसिस कराएंगे। आप लोग कंटिन्यू बस हमारे चैनल पर ऐसे ही जुड़े रहें। ओके फ्रेंड्स, तो आज की CDP क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपने हम एसएसटी के क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay friends.